Hello learners, welcome back to my YouTube channel and इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाली हूँ पार्ट 61 जो मैंने PGT COMMERCE के स्टूडेंट्स के लिए एमसीक्यूज़ की सीरीज स्टार्ट की हुई है। ओके, और पार्ट 1 टू पार्ट 60 की जो वीडियोस हैं उनकी प्लेलिस्ट का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया है, आप वहां क्लिक करके देख सकते हैं, ठीक है। और ये क्वेश्चंस जो हैं आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल हैं, तो अगर आप लोगों ने कोई भी पार्ट मिस किया है पार्ट 1 टू पार्ट 60 में, तो उसकी प्लेलिस्ट का लिंक मैंने आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया है, आप वहां क्लिक करके देख सकते हैं। ओके, तो हम स्टार्ट करते हैं पार्ट 61 को। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following is true about intermediate goods. आप लोगों ने टाइप ऑफ गुड्स पढ़ा होगा अपने कॉमर्स में, इकोनॉमिक्स में आप लोगों ने पढ़ा होगा कि फाइनल गुड्स होती हैं और इंटरमीडिएट गुड्स होती हैं, ठीक है। तो अब आपसे क्वेश्चन पूछा गया है इंटरमीडिएट गुड्स के बारे में, आपको बताना है कि इंटरमीडिएट गुड्स के कौन से फीचर्स जो है यहाँ ट्रू है। ओके, तो हम वन बाय वन डिटेल से पढ़ते हैं। फर्स्ट आपको दिया है which have not cross the boundary line of production. देखो इंटरमीडिएट गुड्स वही गुड्स होती हैं कि जिन्होंने अभी तक बाउंड्री लाइन ऑफ प्रोडक्शन को क्रॉस नहीं किया है, ठीक है। देखो एक तो फाइनल गुड्स होती है जिन्होंने क्रॉस कर लिया, अब उनका आगे कुछ भी नहीं होगा, कोई उसमें वैल्यू एडिशन नहीं होगा, ठीक है। और जबकि अगर हम बात कर रहे हैं इंटरमीडिएट गुड्स की, जैसे कि अगर आप इसमें हम एग्जाम्पल ले सकते हैं, अब जैसे शुगर केन होता है, ठीक है। अब हमने शुगर केन से क्या बनाते हैं, शुगर। अब शुगर का आगे यूज़ करने वाली है बेकरी, ठीक है, बेकरी उसका यूज़ करेगी जैसे बिस्किट्स वगैरह बनाने में या कुछ भी, ठीक है। तो अभी भी हम उसका यूज़ कर रहे हैं ना, बाउंड्री लाइन ऑफ प्रोडक्शन को उसने क्या नहीं किया, क्रॉस नहीं किया है। और अगर यही जो है बिस्किट्स बनकर तैयार हो गए हैं और फाइनल कंजप्शन के लिए रेडी हैं, तो उन्होंने बाउंड्री लाइन ऑफ प्रोडक्शन को क्रॉस कर लिया, तो वो फाइनल गुड्स है। बट जो इंटरमीडिएट गुड्स की मैं बात कर रही हूँ वो वो गुड्स होती है जिन्होंने अभी तक जो है बाउंड्री लाइन ऑफ प्रोडक्शन को क्रॉस नहीं किया है, ठीक है। उसके बाद देखो value still to be added to these goods. मैंने जैसे अभी आपको एग्जाम्पल दिया कि हमने शुगर केन से शुगर बनाया, अब शुगर में और वैल्यू, अब देखो उससे आप उससे कुछ और बना रहे हैं तो वैल्यू ऐड होने वाली है ना, ठीक है। तो वैल्यू एडिशन होने वाला है अभी और भी, वो कौन सी गुड्स होती है, इंटरमीडिएट गुड्स होती है। उसके बाद value of intermediate goods ultimately becomes a part of value of final goods. देखो जब अब हम काउंट करते हैं तो हम वैल्यू किसकी काउंट करते हैं, जैसे नेशनल इनकम वगैरह हम निकालते हैं, तो इन चीज़ों में हम फाइनल गुड्स को लेते हैं, है ना। तो अब मान लो देखो शुगर केन की वैल्यू जब शुगर बन गई तो उसमें ऐड हो गई, ठीक है, ऐसा तो फिर डबल काउंटिंग हो जाएगी अगर हम अलग अलग करेंगे। फिर जो शुगर की है वो बिस्किट्स में ऐड हो जाएगी। तो यानी कि जो अल्टीमेटली इंटरमीडिएट गुड्स की जो वैल्यू है वो पार्ट बन जाती है हमारा फाइनल गुड्स का, तभी सभी को मिला के फाइनल गुड्स की वैल्यू बनती है, ठीक है। तो ये जो तीनों की तीनों चीज़ें हैं हमारी बिल्कुल ट्रू है, किसके बारे में, इंटरमीडिएट गुड्स के बारे में। ये जो तीनों चीज़ें हैं ये बिल्कुल ट्रू है। ओके, सो हमारा आंसर क्या आने वाला है, ऑल ऑफ दीज, ठीक है। फोर्थ वाला हमारा आंसर आएगा ऑल ऑफ दीज। नेक्स्ट देखिए, which of the following are the characteristics of durable consumption goods. एक ध्यान रखना, कंजप्शन गुड्स जो हम बात कर रहे हैं मतलब जो यूज़ करते हैं हम फाइनली, तो उसको एक तो ड्यूरेबल होता है, एक होता है हमारा सेमी ड्यूरेबल, ओके, और एक होता है हमारा नॉन ड्यूरेबल, जो ड्यूरेबल है ही नहीं। तो यहाँ पे आपसे ड्यूरेबल, ड्यूरेबल होता है जो लॉन्ग टाइम के लिए हम लोग यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। देखो durable goods which can be use for several years, बिल्कुल सही है, ठीक है। और इनकी जो वैल्यू है ना रिलेटिवली हाई होती है, क्या होती है, हाई होती है। जैसे आपने फ्रिज लिया, मशीन ली, अब ये ड्यूरेबल गुड्स है, अब ये थोड़े ना आज, आज आपने यूज़ किया या दो तीन दिन के लिए यूज़ किया तो आप आने वाले टाइम में इसको यूज़ नहीं करेंगे, ऐसा नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पे हम जो है ड्यूरेबल कंजप्शन गुड की बात कर रहे हैं, और जो ड्यूरेबल कंजप्शन गुड्स होती हैं वो काफ़ी टाइम के लिए यूज़ होती है, सेवरल ईयर्स, काफ़ी सालों के लिए यूज़ होती हैं, और जिनकी जो मतलब हम कह सकते हैं जो उनकी कीमत होती है, जो उनकी वैल्यू होती है वो कंपैरेटिवली हाई होती है, ठीक है। तो ये दोनों ही हमारे फीचर्स हैं ड्यूरेबल कंजप्शन गुड्स के, ओके। और मैंने आपको इसका एग्जाम्पल भी बताया अभी ड्यूरेबल कंजप्शन गुड्स के, जैसे कि आपका रेफ्रिजरेटर हो गया, एलईडीज़ वगैरह, ये जो आप ले रहे हैं, ठीक है। और एक होती है हमारी सेमी ड्यूरेबल। सेमी ड्यूरेबल में आपका क्या हो जाएगा, टाइम पीरियड भी कम हो जाएगा, ठीक है। और जैसे क्रॉकरी वगैरह हो गई आपकी, है ना, और इसमें टाइम ड्यूरेशन भी कम और वैल्यू भी थोड़ी सी कम हो जाती है। और एक होती है आपकी नॉन ड्यूरेबल, जैसे अब आप डेली बेसिस पे शुगर, सोल्ट, ये चीज़ें, ठीक है, ये हमारी क्या हो जाती है, नॉन ड्यूरेबल। तो ये बेसिकली चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो हमसे पूछा गया था ड्यूरेबल कंजप्शन गुड्स के बारे में, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, थर्ड, ओके। जो क्वेश्चन है हमारा, आपको दो स्टेटमेंट्स दी गई हैं और इन स्टेटमेंट्स को हमने ध्यान से पढ़ना है, फिर हमने बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है, कौन सी स्टेटमेंट फॉल्स है, ठीक है।
तो सबसे पहले देखिए, all capital goods are producer goods. जितनी भी कैपिटल गुड्स होती है, अब सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि कैपिटल गुड्स क्या होती है। देखो, जो कैपिटल गुड्स होती है वो हमारी फिक्स्ड एसेट्स होती है, ठीक है, फिक्स्ड एसेट्स होती है और ये हमारा एडिशन करती है कैपिटल स्टॉक में या फिर replacement of existing capital stock. Okay, ये उसके लिए यूज़ की जाती है, ये फिक्स्ड एसेट्स होती है, ध्यान रखना। अब जैसे प्लांट एंड मशीनरी है, अब plant and machinery capital good है और प्रोड्यूसर गुड भी है, क्योंकि ये क्या है, प्रोडक्शन में हेल्प कर रही है, है ना, प्रोड्यूसर गुड तो है ही। तो जितनी भी कैपिटल गुड्स हैं वो सारी की सारी हमारी प्रोड्यूसर गुड्स होती हैं। और एक ध्यान रखना, capital goods generally high value की ही होती है, कैपिटल गुड्स की बात कर रहे हैं। तो फर्स्ट स्टेटमेंट तो सही है। सेकंड देखिए, all producer goods are not capital goods. यहाँ पे हमें नॉट के बारे में बोला हुआ है कि जब सभी के सभी जो प्रोड्यूसर गुड्स होती हैं वो कैपिटल गुड्स नहीं होती हैं। तो आप ये देखिए, प्रोड्यूसर गुड्स में आपकी ना एक तो वो चीज़ें भी आ जाती है, देखा होगा आपने, रॉ मटेरियल हो गया, जो छोटे-छोटे बोल्ट नट्स वगैरह, ये भी तो प्रोडक्शन में हेल्प ही कर रहे हैं ना हमारी, ठीक है, रॉ मटेरियल हो गया, लेकिन हम इनको कैपिटल गुड में काउंट नहीं कर सकते रॉ मटेरियल वगैरह को, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि देखो प्रोड्यूसर गुड्स में तो आपकी एक तो प्लांट एंड मशीनरी वगैरह ये तो आती है, बट रॉ मटेरियल वगैरह ये चीज़ें आती हैं और रॉ मटेरियल को हम कैपिटल गुड्स में काउंट नहीं कर सकते हैं। तो बिल्कुल करेक्ट है ये सेकंड वाली स्टेटमेंट। लेकिन अगर यहाँ ऐसे होता कि all producer goods are capital goods, कि सभी के सभी प्रोड्यूसर गुड्स कैपिटल गुड्स होती है, तो ये गलत हो जाती। बट हमें क्वेश्चन में क्या दिया गया है कि all producer goods are not capital goods, बिल्कुल करेक्ट है। और रीज़न बताया मैंने आपको, जैसे कि रॉ मटेरियल है वो कैपिटल गुड में नहीं आएगा, ठीक है। तो दोनों स्टेटमेंट को आप एनालाइज कीजिए, क्योंकि एजर्शन रीजनिंग में भी आ जाते हैं ऐसे क्वेश्चन कि all capital goods are producer goods, बिल्कुल करेक्ट है कि सभी कैपिटल गुड्स जो होती है वो प्रोड्यूसर गुड्स होती है, but all producer goods are not capital goods. तो यहाँ पे बेसिकली हमारी दोनों ही स्टेटमेंट्स जो है वो ट्रू है, both the statements are true here. Okay, next है question, food processor used by the households in their kitchen is an example of. देखो अब आप ध्यान से स्टेटमेंट को करिए एनालाइज। फूड प्रोसेसर है, ठीक है, जो कि कौन यूज कर रहा है, हाउस होल्ड्स, ठीक है, इन देयर किचन। अब ये फाइनली अपने एंड यूज के लिए कर रहे हैं, कंजप्शन के लिए कर रहे हैं, तो ये किसका एग्जाम्पल हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा कंजप्शन गुड्स का एग्जाम्पल, ठीक है।
सेकेंड देखिए, if a car is purchased by a taxi operator, अगर एक कार को टैक्सी ऑपरेटर यूज मतलब परचेज किया है टैक्सी ऑपरेटर ने, ध्यान रखना जो मतलब कार को रेंट पे देते हैं, मतलब हायर चार्जेस लेते हैं, ये सब चीज़, ठीक है, किराया वगैरह लेते हैं। तो अगर कार परचेज की है टैक्सी ऑपरेटर ने तो इसको हम क्या कहेंगे, it will be regarded as, तो इसको हम कैपिटल गुड कहेंगे, इंटरमीडिएट गुड कहेंगे, फाइनल गुड कहेंगे, या both A and C. A and C मतलब कैपिटल गुड भी और फाइनल गुड भी। तो इसका आंसर जो है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे, बट ध्यान से एनालाइज करके। कई बार क्वेश्चन हमें बहुत इजी लगता है बट हमें उसको एनालाइज करना पड़ता है, जैसा कि मैं आपको बताती हूँ तभी मैं आपको क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करवाती हूँ। और देखो PGT COMMERCE के लिए Important TOPICS की भी चल रही है प्लेलिस्ट, तो हम साथ के साथ MCQs भी कर रहे हैं और जो टॉपिक्स है वो भी कर रहे हैं, तो दोनों की प्लेलिस्ट का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा TV, radio, washing machine etcetera are examples of. ये अभी मैंने आपको बताया था टाइप्स ऑफ कंजप्शन गुड्स का, durable, semi durable, single use, capital goods, मतलब सॉरी कैपिटल गुड्स तो अलग कैटेगरी की हो गई। तो देखो जो हमारा वॉशिंग मशीन वगैरह टीवी है, ये कौन सी कैटेगरी में आएगा, ये आएगा ड्यूरेबल कंज्यूमर गुड्स की कैटेगरी में। तो इसका आंसर जो है हमारा क्या आएगा, ए, ठीक है। नेक्स्ट है in the production of sugar, sugar cane is. अगर हमने शुगर को बनाना है, शुगर का प्रोडक्शन करना है, तो शुगर केन उसमें जो गन्ना जिसको हम बोलते हैं वो क्या है, वो है इंटरमीडिएट गुड्स, क्योंकि उसने अभी बाउंड्री लाइन ऑफ प्रोडक्शन को क्रॉस नहीं किया है। और ये मैंने अभी आपको बताया था जो इंटरमीडिएट गुड्स के फीचर्स होते हैं, ठीक है। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे जो मैंने आपके साथ डिस्कस किए हैं। अगर किसी को कोई भी डाउट हो तो आप लोग पूछ सकते हो। Okay, thank you so much. और अगर अभी तक आप लोगों ने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है देन डू सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि आपको अपकमिंग वीडियोस की टाइमली नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you so much. Keep learning, keep sharing.